Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूं आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 850। आज की तारीख है 25 नवंबर 2020। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो की एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। साथ ही साथ हमारे दोनों Telegram हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करना है for daily videos, PDF and monthly magazine. Start करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास सिम्बेक्स हाल ही में किन दो देशों के बीच आयोजित किया गया है? तो इसका सही जवाब था भारत और सिंगापुर। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, भारत किस वर्ष में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो इसका सही जवाब था 2023। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। किस राज्य में सबसे लंबे समय तक कार्यरत रहे मुख्यमंत्री तरुण गोगोई का हाल ही में निधन हो गया? तो इसका सही जवाब है option number D, Assam. Assam के पूर्व मुख्यमंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता तरुण गोगोई का पोस्ट कोविड नाइन्टीन जटिलताओं के कारण निधन हो गया। श्री गोगोई अगस्त 2020 में कोविड नाइन्टीन से संक्रमित हो गए थे। वह असम के सबसे लंबे समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री थे। वह 2001 से 2016 के बीच 15 साल तक सत्ता में रहे। उन्होंने 1991 और 1996 के बीच प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव के अधीन भारत के केंद्रीय मंत्रिमंडल में खाद्य और खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री के रूप में कार्य किया था। यहाँ पर एडिशनल इंफॉर्मेशन की बात करें तो प्रख्यात भारतीय अमेरिकी चिकित्सक और सामुदायिक नेता अजय लोढ़ा का कोविड नाइन्टीन की जटिलताओं के कारण निधन हो गया। Ajay Lodha American Association of Physician of Indian Origin double A P I के पूर्व अध्यक्ष थे। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो पर्यटन संजीवनी योजना की घोषणा किस राज्य सरकार द्वारा की गई है? तो इसका सही जवाब है असम। बात करें असम की तो इसके फोक डांस में आता है Bihu, UNESCO world heritage sites में आता है Kaziranga national park. National parks में आता है Kaziranga national park, Manas national park, Rajiv Gandhi national park, Orang national park और डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क। असम की कैपिटल है डिस्पुर, गवर्नर है जगदीश मुखी और चीफ मिनिस्टर है सर्बानंदा सोनोवाल। अगला प्रश्न है, महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 25 नवंबर। हर साल 25 नवंबर को महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है।
संयुक्त राष्ट्र महासचिव की यूनाइट 2030 इस वैश्विक विषय के तहत लिंग आधारित हिंसा के खिलाफ 16 दिनों 25 नवंबर से 10 दिसंबर 2020 का एक अभियान आयोजित कर रही है, जिसकी थीम है orange the world, fund, respond, prevent, collect. इस दिवस का उद्देश्य महिलाओं के खिलाफ हो रही हिंसा के उन्मूलन हेतु लोगों को जागरूक करना है। 17 दिसंबर 1999 को संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएनजीए द्वारा इस तारीख को अपना आधिकारिक पदनाम मिला था। यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण डबल ए आई ने सभी हवाई अड्डों पर 23 नवंबर से 27 नवंबर 2020 तक विमानन सुरक्षा जागरूकता सप्ताह समारोह शुरू किया है। अरविंद सिंह इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में एक महासागर अवलोकन उपग्रह सेंटिनल 6 को स्पेसएक्स फाल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च किया गया है। इसका नाम नासा के किस पूर्व अधिकारी के नाम पर रखा गया है? तो इसका सही जवाब है option number D, Michael Freilich. Sentinel 6 Michael Freilich एक अमेरिकी यूरोपीय महासागर अवलोकन उपग्रह को कैलिफोर्निया के वेंडेबर्ग वायुसेना बेस से लॉन्च किया गया है। इस सैटेलाइट को स्पेसएक्स फाल्कन 9 रॉकेट पर ऑनबोर्ड लॉन्च किया गया है। इसका नाम नासा के पूर्व अधिकारी माइकल फ्रिलिच के नाम पर रखा गया है, जिनका हाल ही में निधन हो गया। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय आधारित समुद्र विज्ञान के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। माइकल फ्रिलिच 2006 से 2009 तक नासा मुख्यालय में विज्ञान मिशन निदेशालय में पृथ्वी विज्ञान प्रभाग के निदेशक थे। कॉपरनिकस सेंटिनल 6 मिशन यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ईएसए, नासा और अमेरिका के राष्ट्रीय महासागरीय और वायुमंडलीय प्रशासन का एक सहयोग है। सेंटिनल 6 प्रत्येक 10 दिनों में ग्रह के 70% को कवर करने वाले महासागरों के नक्शे को अपडेट करेगा। यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो कर्नाटक के राज्यपाल वजुभाई वाला ने इसरो के अध्यक्ष के सिवान को डॉक्टर ऑफ साइंस मानद डॉक्टरेट की उपाधि प्रदान की। विश्वेश्वरैया प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ने उन्हें डॉक्टरेट की उपाधि प्रदान की है। अगला प्रश्न है, एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग बैठक 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही जवाब है option number C, New Zealand. Asia प्रशांत आर्थिक सहयोग हाल ही में मलेशिया द्वारा आयोजित किया गया था। इसकी थीम थी APEC reimagined priorities in the aftermaths of COVID 19। अगले एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग की बैठक 2021 में न्यूजीलैंड द्वारा आयोजित की जानी है। इससे पहले 17 नवंबर 2020 को एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग के सदस्यों ने एक मंत्री स्तरीय बैठक की थी और इसके सदस्यों को मुक्त व्यापार और निवेश के लिए प्रतिबद्ध किया गया।
शिखर सम्मेलन के दौरान एपेक पुत्रजया विजन 2040 को अपनाया गया। यह 2040 तक एक खुले और शांतिपूर्ण एशिया प्रशांत समुदाय की कल्पना करता है। यहाँ पर एडिशनल इंफॉर्मेशन की बात करें तो समूह के सदस्य ऑस्ट्रेलिया, ब्रुनेई, कनाडा, चीन, हांगकांग, चिली, जापान, इंडोनेशिया, दक्षिण Korea, Malaysia, Mexico, Peru, New Zealand, Papua New Guinea, Philippines, रूस, थाईलैंड, सिंगापुर, ताइवान और अमेरिका है। भारत वर्तमान में समूह में पर्यवेक्षक के रूप में शामिल है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो एपेक का मुख्यालय सिंगापुर में है और इसके कार्यकारी निदेशक हैं डॉक्टर रेबेका फातिमा स्टामारिया। बात करें न्यूजीलैंड की तो इसकी कैपिटल है वेलिंगटन और करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर। अगला प्रश्न है, इंटरनेशनल पब्लिशर्स एसोसिएशन की अध्यक्ष नियुक्त होने वाली पहली अरब महिला कौन बनी है? तो इसका सही जवाब है option number B, Sheikha Bodour. UAE की Sheikha Bodour international publishers association अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशक महासंघ की अध्यक्ष नियुक्त होने वाली पहली अरब महिला बन गई हैं। वह जनवरी 2021 में आधिकारिक रूप से पद ग्रहण करेंगी। यह घोषणा virtual international publishers association general assembly congress में की गई थी। शेखा बडौर अर्जेंटीना की एना मारिया कैबनेलेस के बाद इस पद पर नियुक्त होने वाली विश्व की दूसरी महिला बनी, जिन्होंने 2004 से 2008 तक एसोसिएशन के उपाध्यक्ष और अध्यक्ष के रूप में काम किया। पिछले दो वर्षों से शेखा बेडौर अल कासिमा आईपीए के उपाध्यक्ष के रूप में कार्य कर रही हैं। अगला प्रश्न है, श्री रविशंकर प्रसाद ने हाल ही में किस गवर्नेंस ऐप का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Umang. Umang app की तीसरी वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए श्री रविशंकर प्रसाद की अध्यक्षता में एक ऑनलाइन सम्मेलन आयोजित किया गया है। आयोजन के दौरान उमंग के अंतर्राष्ट्रीय संस्करण को USA, Canada, Australia, UAE, Netherland, Singapore और न्यूजीलैंड के लिए लॉन्च किया गया। यह भारत के बाहर रहने वाले लोगों को भारत सरकार की सेवाओं का लाभ उठाने में सक्षम बनाएगा। उमंग ऐप या unified mobile application for new age governance एक एकीकृत मल्टी चैनल और मल्टी सर्विस मोबाइल ऐप है। इसे 2017 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार 2020 में विश्व का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो इसका सही जवाब है option number C, Hong Kong. The Economist Intelligence Unit EIU ने 2020 में दुनिया के सबसे महंगे शहरों की world wide cost of living WCOL।
रिपोर्ट जारी की है। हांगकांग चीन, पेरिस फ्रांस और ज्यूरिख स्विट्जरलैंड 133 शहरों की सूची में सबसे महंगे शहरों के रूप में शीर्ष स्थान साझा करते हैं। दमिश्क Syria, Tashkent Uzbekistan, Lusaka Zambia इस सूची में सबसे सस्ते शहरों के रूप में अंतिम तीन स्थानों पर रहे। भारत से दिल्ली सूची में 121वें स्थान पर है। अर्थशास्त्री इंटेलिजेंस यूनिट का मुख्यालय है लंदन, यूनाइटेड किंगडम्स में। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो भारतीय सुपर कंप्यूटर परम सिद्धि ने दुनिया के 500 सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों की सूची में 63वां रैंक हासिल किया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में कोविड 19 महामारी के कारण भारतीय अंतर्राष्ट्रीय चेरी ब्लॉसम महोत्सव को रद्द कर दिया गया है। यह किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो इसका सही जवाब है option number D, Meghalaya. India international cherry blossom festival हर साल नवंबर की शुरुआत में मेघालय द्वारा आयोजित किया जाता है। कोविड 19 महामारी के मद्देनजर इस साल इसे रद्द कर दिया गया है। इस महोत्सव में लाइव संगीत, भोजन, सौंदर्य प्रतियोगिता आदि का प्रदर्शन किया जाता है। चेरी ब्लॉसम त्योहार मिशिगन का एक राष्ट्रीय त्योहार है। यह जापान में भी मनाया जाता है। यहाँ पर एडिशनल इंफॉर्मेशन की बात करें तो मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने तुंगभद्रा नदी के सम्मान में आयोजित 12 दिवसीय तुंगभद्रा पुष्करालु त्योहार की शुरुआत की है। इस त्योहार इस दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है कि इसका आयोजन प्रत्येक 12 वर्ष की अवधि में एक बार किया जाता है। बात करें मेघालय की तो इसकी कैपिटल है शिलोंग, सीएम है कॉनराड संगमा और गवर्नर है सत्यपाल मलिक। अगला प्रश्न है, किस भारतीय राज्य ने एशियाई विकास बैंक के साथ साझेदारी में अपने बुनियादी ढांचे में सुधार करने का फैसला किया है? तो इसका सही जवाब है option number D, Himachal Pradesh. Himachal Pradesh सरकार ने एशियाई विकास बैंक एडीबी के साथ साझेदारी कर राज्य के मंडी जिले में बुनियादी ढांचे में सुधार करने का निर्णय लिया है। निर्माण की अनुमानित लागत 15 करोड़ है, जिसमें 9 करोड़ का भुगतान एडीबी और शेष हिमाचल सरकार द्वारा किया जा रहा है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने मंडी जिले में वस्तुतः विभिन्न विकास कार्यक्रमों का उद्घाटन और शिलान्यास किया। उन्होंने पंडोह क्षेत्र में एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पीएचसी और एशियाई विकास बैंक की साझेदारी में मंडी शहर में भीमा काली नामक एक वाहन पार्किंग भवन का उद्घाटन किया। इस बहुमंजिला इमारत में एक हॉल के अलावा 86 वाहनों को पार्क करने की सुविधा होगी, जिसमें लगभग 300 लोगों के बैठने की क्षमता होगी। बात करें हिमाचल प्रदेश की तो इसके नेशनल पार्क्स में आता है Pin Valley national park, Indrakila national park और खीरगंगा नेशनल पार्क। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय और सीएम है जयराम ठाकुर।
अगला प्रश्न है, विश्व मत्स्य पालन दिवस 2020 के अनुसार समुद्री राज्यों में से किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, ओडिशा। विश्व मत्स्य पालन दिवस 2020 21 नवंबर को नई दिल्ली में एनएएससी कॉम्प्लेक्स में मत्स्य पालन विभाग द्वारा मनाया गया। इस अवसर पर मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी राज्य मंत्री ने राज्यों को विभिन्न पुरस्कार दिए हैं। ओडिशा को समुद्री राज्यों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य का पुरस्कार मिला है। असम को पहाड़ी और पूर्वोत्तर राज्यों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य से सम्मानित किया गया है। उत्तर प्रदेश को अंतर्देशीय मत्स्य पालन क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला पुरस्कार मिला है और तमिलनाडु मत्स्य विकास निगम लिमिटेड ने समुद्री श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ संगठन का पुरस्कार जीता है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले को भारत का सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला पुरस्कार मिला है। ओडिशा के कालाहांडी जिले ने भारत के सर्वश्रेष्ठ इनलैंड जिले का पुरस्कार जीता है और नागांव असम को भारत का सर्वश्रेष्ठ पहाड़ी और पूर्वोत्तर जिला पुरस्कार मिला है। बात करें उड़ीसा की तो इसके वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है सन टेम्पल कोणार्क, डैम्स और रिवर्स में आता है हीराकुंड डैम महानदी और Indravati dam Indravati. National parks में आता है Bhitarkanika national park, Simlipal national park. Famous lakes में आता है चिलिका लेक। ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, गवर्नर है गणेशी लाल और चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो असम के longest serving chief minister Tarun Gogoi का निधन हो गया है। International day for the elimination of violence against women November 25 को मनाया जाता है। ओशियन ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट सेंटिनल 6 का नाम माइकल फ्रिलिच के नाम पर रखा गया है। Asia Pacific economic cooperation meeting 2021 New Zealand host करेगा। Sheikha Bodour international publishers association की पहली अरब वुमेन प्रेसिडेंट बनी है। गवर्नेंस ऐप उमंग का इंटरनेशनल वर्जन बनाया जाएगा। World's most expensive city in 2020 है हांगकांग। मेघालय का India international cherry blossom festival cancel कर दिया गया है। हिमाचल प्रदेश ने एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पार्टनरशिप की है और बेस्ट परफॉर्मिंग मराइन स्टेट बना है ओडिशा। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग बैठक 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, इंटरनेशनल पब्लिशर्स एसोसिएशन की अध्यक्ष नियुक्त होने वाली पहली अरब महिला कौन बनी है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ हमारे दोनों Telegram हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.